आज हम करने जा रहे हैं आपके मैठ बुक में एक्सराइज वन एफ तो इससे जो रिलेटिड है और नंबर और इवन नंबर मैंने लाइट क्लास में करवाया था सैटरड़े को रूसी को मैं रिपीट कर रही हूँ बेटा और नंबर और इवन नंबर को अगर हम फाइंड आउट रहना हो तो उसका सबसे इजिएस्ट वे यह है कि हमें कोई भी डिजिट का जो पिछे वाला नंबर है उसको ध्यान में रखना है लाइक अगर मेरे पास नंबर है 27, 43, 28 तो मुझे यहां पर क्या दिखना है कि जो पीछे के जो नंबर है उन नंबर पर ध्यान देते हुए हमें मुझे और और इवन नंबर को करना है तो आप कैसे ध्यान रखेंगे जो हमारे ओड नंबर है और जो हमारे इवन नंबर है ओड को हम ओभी राइट करते है और इवन को हम राइट कर देते है तो ओड नंबर हम कैसे हम पता लगाएंगे उसके लिए हमें क्या देखना है कि जितने भी हमारे पास नंबर है उनके पीछे का नंबर कौन सा है अगर उसके पीछे का नंबर है 1, 3, 5, 7 and 9 इट मीन्स वो सारे क्या होंगे और नंबर लेकिन अगर जो पीछे डिजिट दी हुई है वो नंबर होंगे 2, 4, 6, 8 and 0 तो वो सारे नंबर क्या होंगे? इवन नंबर बहुत ही असान तरीका है सबसे असान तरीका यही है और और इवन नंबर को फाइंड आउट करने का हमें हमारे पास जो भी नंबर हो उसकी हमें जो बैक जो नंबर होंगे जो पीछे वाले जो नंबर होंगे उन्हें देखना है like यहाँ पर क्या है 27 तो पिछला digit क्या है 7 तो 7 किस में आ रहा है odd की line में it means हम यहाँ पर write कर देंगे O तो क्या हो जाएगा यह क्या होएगा odd number next is 43 43 के देखिए पिछे क्या है 3 तो 3 किस line में आ रहा है odd की line में आ रहा है तो यह भी क्या हो जाएगा odd number next is 28 और यहां देखिए 8 है odd की line में यह नहीं है even की line में यह है it means यह क्या हो जाएगा even number तो odd और even number को write करने के लिए odd के लिए हम O इस्तेमाल करते हैं और E के लिए हम use करते हैं even के लिए हम use करते है E उसी तरह से आपकी एक्सराइज है color the petal with odd number red and even number orange आपको दो color करने हैं इन flowers में इन petals में जहां पर तो odd number है वहां आप करेंगे red तो आप यह देखें आप यहां पर देखें यह सारे odd number है तो इन में आपके कौन सा color करना है red और जो हमारा even number होंगे उसमें हमें color करना होगा orange तो हमें इसी चीज़ को ध्यान रखना है like मैं यह देख रही हूँ 15 15 अगर मैं number लेती हूँ तो पीछे क्या number है 5 it means 5 किस की line में आ रहा है odd की line में तो हम यहां पर कौन सा color करेंगे red next is 18 18 का जो पीछे का जो number है वो है 8 और 8 किस पे आ रहा है even number में it means हम उसमें कौन सा color करेंगे orange color इसी तरह से आपको यह जो petals है यह complete करनी है इसके बाद है आपकी workout exercise है जिसमें आपको numbers name ascending descending put the sign करने है जो कि आप पहले से ही बहुत अच्छे से करती है so उससे related जो pdf है मैं आपको group में send करूंगी और आप उसकी help से जो work है आप अपना complete कर पाएंगे I hope आपको odd number और even number understand हो गए होंगे और उसी के थुरू आपको क्या करना है इन petals को complete करना है thank you have a nice day